StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello and welcome to StudyIQ IAS. भाषा भाषा सिर्फ बोलने में ही इस्तेमाल नहीं होती है, बल्कि भाषा अपने साथ एक पुराने कल्चर को भी लेकर आगे चलती है। वो बताती है उस कल्चर के बारे में, वो दर्शाती है उन कल्चर को फॉलो करने वाले लोगों के बारे में लोगों को। वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है दो कल्चर के इंटरमिक्सिंग के अंदर में, दो कल्चर के इंटीग्रेशन के अंदर में एक भाषा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। और भारत जो भाषाओं के विविधताओं का देश है, भारत के बारे में हमेशा ये कहा जाता रहता है कि भारत में हर मील पर बोली बदलती है और हर बोली के साथ में उनके अपने एक कल्चरल सिग्निफिकेंस और उसकी इम्पोर्टेंस रहती है। तो वैसे ही दोस्तों बिहार के अंदर में surjapuri and bajjika इन डायलेक्ट्स को आगे बढ़ाने के लिए, इनको और ज़्यादा प्रचार प्रसार करने के लिए अलग से डिपार्टमेंट बनाने की बात की गई। तो आखिर क्या हैं surjapuri and bajjika dialects, ये किस एरिया में, किस रीजन में बोले जाते हैं, इनको बोलने वाले कौन हैं, ये सारी चीज़ें जानेंगे डिटेल में इस वीडियो में, साथ में बने रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपको StudyIQ IAS course के बारे में कुछ और जानकारी चाहिए तो आप मेरे से भी कनेक्ट कर सकते हैं। वैसे 30 सितंबर से जो Batch 6 है इसकी हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। आप PRT live code use करके उसको क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर आगे बढ़े मेरे प्यारे दोस्तों, तो बज्जिका और surjapuri, और ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके exam के लिए रहेगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो बिहार के चीफ मिनिस्टर और एजुकेशन मिनिस्टर ने स्टेट एजुकेशन डिपार्टमेंट को कहा है कि आप अकेडमीज को क्या करिए, सेटअप करिए। किसके लिए, कौन सी भाषा के लिए, surjapuri and bajjika डायलेक्ट के लिए। जहां पर हिंदी और उर्दू की जैसे अकेडमीज हैं, वैसे ही क्या होना चाहिए, बज्जिका और surjapuri के लिए भी अकेडमीज बनानी है जो इनका प्रचार प्रसार कर सके, जो इन इन डायलेक्ट्स का क्या कर सके, प्रमोशन कर सके। एजुकेशन डिपार्टमेंट एक अम्ब्रेला बॉडी भी बनाएगा और जो मॉनिटर करेंगे कि कैसे और डायलेक्ट और लैंग्वेजेस जो भारत में बोली जा रही हैं वो प्रोग्रेस कैसे कर रही हैं, कैसे उनको और आगे बढ़ाया जा सकता है। आप ये समझिए, प्रेजेंट टाइम में पूरे देश के अंदर में भाषा को लेकर और भाषा से रिलेटेड मूवमेंट को लेकर एक अलग ही माहौल चल रहा है। आप सभी जानते हैं कि हर रीजन, हर स्टेट के अंदर में अलग-अलग डाइवर्स भाषाएं रहती हैं और उनको प्रिजर्व करने के लिए उनके एडवोकेसी की बात हमेशा से होती रहती है। आप ये सारी चीज़ें आप जानते हैं कि इवन फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर में, नेशनल मूवमेंट के अंदर में, आप पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करिए, अगर आज़ादी के बाद के तुरंत एरा अगर देखें तो वहां पर भी भाषाओं और भाषाओं से रिलेटेड आंदोलनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। और मैं इसको सिर्फ और सिर्फ आपसे चाहता हूं कि आप इसे पॉलिटिक्स तक ही सीमित ना रखें, बल्कि एक भाषा ये बताती है कि कौन सा कल्चर कितने समय तक चला आ रहा है। तो ये कहा जाता है कि भाषा अपने साथ सिर्फ राजनीति को लेकर ही नहीं, एक सोसाइटी को, एक कल्चर को लेकर चल रही, जिसको प्रिजर्व करना हमारी क्या है, जिम्मेदारी है। तो बिहार के अंदर में Surjapuri और Bajjika डायलेक्ट से रिलेटेड अकेडमीज को सेटअप करने की बात की गई है। तो Surjapuri जो भाषा है ये मेनली आपके किशनगढ़, किशनगंज, गढ़ नहीं किशनगंज जो डिस्ट्रिक्ट है और जो सीमांचल वाला जो एरिया है बिहार का, वहां पर बोला जाता है। आपका कटिहार, पूर्णिया और अररिया में भी बोला जाता है, लेकिन जो मेनली बोली जाती है वो कहाँ पर, किशनगंज। प्लीज याद रखिए किशनगंज के अंदर में। और जो ये डायलेक्ट है ये आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये पूछा जा सकता है ये किसका मिक्स है, बांग्ला, उर्दू, हिंदी, इनका क्या है, एक मिक्सचर है ये डायलेक्ट, प्लीज याद रखिएगा। और इवन ये वेस्ट बंगाल के अंदर में भी ये बोली जाती है। और अगर आप देखें तो बिहार के अंदर में देखा जाए तो बिहार के अंदर में इस वाले रीजन में अगर देखा जाए तो बज्जिका, और जो आपको मैंने कहा ना बंगाल के साथ लगता हुआ एरिया Surjapuri, यहाँ पर बोली जाती है। वैसे तो अगर देखा जाए इसका रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जब हम किशनगंज उसके डिस्ट्रिक्ट की बात करते तो वहाँ पर ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट क्या है, मुस्लिम पॉपुलेशन है। तो अगर ये हम कह रहे हैं कि किशनगंज के अंदर में सेवेंटी परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है और किशनगंज के अंदर में ही Surjapuri मैक्सिमम बोली जाती है, तो हम ये इनडायरेक्टली ये कह सकते हैं जो मैक्सिमम शेयर है स्पीकर्स का इस लैंग्वेज को बोलने के लिए वो क्या है, मुस्लिम का है। याद रखिएगा about eighty percent Muslims of Kishanganj are Surjapuri, please याद रखिएगा, ठीक है। दूसरी तरफ अगर बज्जिका के बारे में देखा जाए तो ये पांच डायलेक्ट्स में से एक है जो बिहार में बोली जाती है। ये मिक्स है किसका, हिंदी और मैथिली का एक मिक्सचर है, याद रखिएगा। मेनली ये कहाँ पर आपके वैशाली, अब ये आपके एंशिएंट हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है वैशाली, आप इसे मिस नहीं कर सकते। मुजफ्फरपुर और आपके सीतामढ़ी, शिवहार और समस्तीपुर के अंदर में। बज्जिका जो है ये इतनी ज़्यादा नोन नहीं है, जैसे आपके भोजपुरी हो गया, मैथिली हो गया, इतनी ज़्यादा नोन नहीं है। इसलिए क्या है, ये कहा गया कि Surjapuri और बज्जिका का क्या करना है, हमें प्रचार प्रसार करना है, इनको प्रिजर्व करना है, ये हमारे राज्य सरकार की क्या है, जिम्मेदारी है। ये कहते हुए क्या किया गया, अकेडमीज को क्या किया जाएगा, सेटअप किया जाएगा। तो इस मूव, देखिए हर चीज़ के पीछे कहीं ना कहीं राजनीति भी जोड़ी जाती है। वैसे अगर देखा जाए तो हर किसी रीजन के अंदर में जो वहाँ के जो बेसिक डायलेक्ट्स हैं, जो वहाँ पर बोली जाने वाली भाषाएं हैं, उनको प्रिजर्व करना ये सही मायने में जिम्मेदारी रहती है। क्योंकि अगर सिर्फ अगर भाषा खत्म होती है तो भाषा ही खत्म नहीं होती, उसके साथ में एक पूरा का पूरा कल्चर, एक इतिहास, एक हिस्ट्री खत्म हो जाती है, क्योंकि भाषा अपने आप में एक हिस्ट्री के बारे में बताती है।
एक जो उन्होंने एक पिछले 500 साल, 100 साल, 200 साल जो जिया है उस भाषा ने, वो खत्म हो जाती है। तो उसको प्रिजर्व करना, उसको बचा कर रखना, ये जिम्मेदारी है। और आप जानते हैं कि यूएन हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, वर्ल्ड के अंदर में अदर अदर ऑर्गेनाइजेशन हो, हर कोई ये मुहिम चला रहे हैं कि कैसे जो आपकी रीजनल लैंग्वेजेस हैं कैसे उसको प्रिजर्व किया जाए। तो वहां पर इसका इस तरीके से गठन होना ये बहुत अच्छा एक पॉजिटिव डायरेक्शन में है। लेकिन इसको पॉलिटिक्स से भी आप जोड़ सकते हैं, क्योंकि कहा गया कि ज़्यादातर जो बोलने वाले हैं वो मुस्लिम हैं, और जब उनकी बात की जाती है तो वोट बैंक, आरजेडी, सारी चीज़ें, जेडीयू, सब कुछ यहाँ पर कनेक्टेड है। लेकिन हम पॉलिटिक्स में नहीं जाने की कोशिश करेंगे। आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट क्या है, सुरजापुरी और बिज्जा कहाँ पर बोला जाता है और साथ में उसके साथ में क्या-क्या चीज़ें ऐड है। तो प्लीज़ याद रखिएगा जो एट अकेडमीज़ हैं और जो फंक्शनिंग ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे हिंदी के लिए, उर्दू के लिए, Bhojpuri, Maithili, Angika, Magahi, Bangla and South Indian languages already exist हैं कहाँ पर, बिहार के अंदर में। और बज्जिका के लिए और सुरजापुरी के लिए अलग से दोबारा क्या किया जा रहा है, एक और दो और अकेडमीज बनाई जा रही हैं। और इससे फ़ायदा क्या होगा, जैसे इससे क्या होगा, जो लिटरेरी वर्क होता है, पढ़ना, किताबें छपना, ये सारी चीज़ों में भी क्या होगा, प्रमोशन होगा, अपग्रेडेशन होगा किसका, डिक्शनरीज का, क्या अलग-अलग ग्रामर के अंदर में अपडेट हो सकता है, डायलेक्ट के अंदर में अपग्रेड हो सकता है। और आप ये चीज़ याद रखिए, मैथिली, भोजपुरी, उन्होंने तो बहुत अच्छा प्रोग्रेस कर लिया। इवन बड़े-बड़े शहरों में, बड़े, आप एक और चीज़ देखिए, कई सारी वेब सीरीज़ के अंदर मैथिली का प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे ही वहाँ की मगाही हो गया, अंगिका हो गया, बज्जिका हो गया, सुरजापुरी, ये लेस डेवलप्ड हैं। तो इनको कैसे डेवलप किया जाए, इनको कैसे और आगे बढ़ाया जाए, इसके ऊपर में मेन फोकस है। लेकिन जब आप इंडियन एक्सप्रेस का वो एडिटोरियल, वो आर्टिकल देखते हैं, तो वहां पर यह भी लिंक किया गया कि कहीं ना कहीं आपस में कनेक्टेड है पॉलिटिकल मूव से। लेकिन आपको क्या पढ़ना है, कहां पर बोली जाती हैं, क्या है, किन के मिक्सचर हैं और मेजॉरिटी ऑफ सेक्शन कौन बोलता है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपके exam में आ सकते हैं। तो I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन काम की लगी है। अगर लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे साथ इंस्टाग्राम, ट्विटर पर कनेक्ट कर सकते हैं, टेलीग्राम पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो मिलते हैं अगले सेशन में, अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।